नमस्ते स्वामी न्यूज के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत आज के इस विशेश कारे के हम लाइव में करते हैं देखो दर्शकों आज मैं आप लोगों के ही कुछ सवाल कई दिनों से जो दर्शकों के आये थे अभी ही मैं आपके सामने लाया हूँ उनी प्रश्णों के कुछ समाधानों को मैं आप चाहे तो online अभी भी पूछ सकते हैं अभी ही मैं बताने का प्रयास करूँगा जो पहले के पूछे वे उनको आज बताएंगे देखो ज्यान से समझो थोड़ा सा जो लोग नए नए योगा भ्यास करना भी शुरू किया है जिनोंने यह जो लोग अच्छे स्वस्त रहना चाहते हैं जिनकी इच्छा रहते हैं कि मैं स्वस्त ही बना रहा हूँ बीमार नहों बड़ी उम्र में भी दिरे दिरे उम्र के साथ व्यक्ति के शरी में समस्यां बढ़ती चाहती हैं मैं इसमें आपके कमेंट देखता रहूँगा जैसे जैसे आप लोग करेंगे बाकी जो सवाल बने वे हैं आये वे हैं उनका मैं उत्तर देने का प्रयास करता हूँ सबसे बड़ी बात एंटी एजिंग चीज है जो लोग चाहते हैं कि मेरी उम्र बढ़ने के साथ मैं बीमार ना पड़ो तो उसके लिए क्या करें एंटी एजिंग सबसे बढ़िया काम कि पहले तो अच्छा सात्रिक सोचें अच्छा सोचें किसी के प्रति कोई बुरी काम करने होंगे अरव साका ममें करना है हमारे ही पूरे शरीर में एक जीवनी शक्ती वरदक बिन्दू होता है पॉइंट होता है एक्यू प्रेशर में इसको बुड़ापा रोको बिंदू कहते हैं एंटी जिंग पॉइंट कहते हैं यह दाई भुजा में मद्ध में बीचों बीच रहता है यहां रहता है इसको एक मीनट दो मिनट तक ऐसे दबाना आखे बंद करके मन में विचार करना कि कि मैं स्वस्थ हो रहा हूं मेरी इमेनिटी बढ़ दाई है एंटी एजिंग पॉइंट कहते हैं इसको इसको आपको दबाना कैसे दबाना देखो इस नाकून को काट लेना इस नाकून को यदि काट काट होगे नहीं तो चुप जाए इसको काट करके फिर ऐसे चलाओ दबाया लों का छोड़िया मृण दो dals के फ्रेकंड का प्रेशर दिया उतना ही इन प्रेशर देंगे मृण जितना आपको आप सहिं गर सकते हैं हम ख ऐसे दस से 20 वार प्रतिय दिन आपको प्रत्यकार दबाना पहला-पहला तो इस लिए दूसरा हमने का हो किए रुष्टी एजिं कम्साइव से पहला पहला बालों से सुरू करते हो बालों की बहुत साथ समस्याit बाल जड़ना कैं जुएं पढ़ना मैं इसे वा Hillों का दो मुहां होना वाल कमजोह और होना बालों का सफेद हो जाता दो पक है बहुत सारी और भी समस्याइं होती हैं कम उम्रे में सफेद हो जाने इन में जहां पर योगासन काम करते हैं निश्चित रूप से बहुत अच्छे अच्छा काम करते हैं बालों की समस्याओं के लिए एक बहुत अच्छा योगासन है जिसका नाम है शशक आसन उसके लिए प्रकार से माथा लगा के शरी धीला चोड़ देंगे पीछे कोशिश करें अपने तंबों को अपने एडियों से टच करके रखें यह वाला टच रहेगा कौन सा इरिया नित्म माथा यहां लगाएं आँकी बंद करें गहरा श् incumb भलेिए अनके भoff बलट प्रेशेर है जिनकी यादाश कमजोर है कि उलीन नहीं आती का चैंठी ने वालों की किसी भी प्रकार्टलु मस्या है ऐसे सभी लोगों के लिए बहुत अच्छा फाइदे मन्द जिनका चहरा पीला पड़ा हुआ है लाली नहीं है मुखमन जलता है जो तनाओं में ज़्यादा जो अपने दिमाग का काम ज़्यादा करते हैं तनाओं में भी रहते हैं दिमाग का काम ज़्यादा करते हैं कि साब समस्या हलों जाएंगी क्योंकि blood का flow हमारे आपी ट्यूटरी ग्लेंड में आई पॉतलेमेस ग्लेंड में या मोटे शब्दों में कहा जाए कि हमारे मस्तिश्क में होगा कि दिमाग की सबी समस्या धीरे धीरे कम होती जाएंगी सउल बरते वे वापस आए है हो फिंट शोड़ते me दृटे भन आपस साइट से एक उसकंड शनक आधे मिनट मेरा कर पांश मिनट तक सामनी र्शायर रूप से कर सकते हैं इसमें कोई कथिन ढाई नहीं कि सांस रोगना है सफ्समय पर उठेए सवस्त्रेएं के राज सुन्धर कारिक्रम सभी समय पर उठें रज़ी समय पर भूजन करें प्रातय का आ Twenty Bir light है वी मिल लेना है में अच्छा भारी भूजन के बाद एसे तैस मिनेट ऐसे वज्ज्रासन में बैठा करो जिनके गुट्नों में धर्द है विवज्रासन में नहीं बैठ सकते उनको सामनी रूप से सीध़atic गुट्नों में दर्द वाले बैठ सकते तो ऐसे बैठ जाओ एЭक ऐसे तल्बे को एक जंगा तोड़ी देर इसको अर्द पशु विष्रामास अब बालों को अच्छा रखना चाहते हैं तो बालों को जो हमारे दर्शक कईयों के सवाल आते रहते हैं ज्यादा तर बालों के सवाल आते हैं तो पुराने जो जिन लोगों के सवाल है उनका मैं उत्तर देने का प्रयास करूँ बालों की जिनको समस्या है सब्ताह में एक दिन सबसे पहले तो क्या छोड़ना है फिर पताओंगा क्या ग शैंपू लगाने से बाल खराब हो जाते हैं थोड़ी दिन अच्छे दिखते हैं थोड़ी देर अच्छे दिखते हैं बाउंसी बाउंसी सिल्की सिल्की दिखते हैं बाद में ये खराब हो जाते हैं जड़ जाते हैं खलित होना पलित होना क्या होता है जड़ना और सफेद हो तो पहले तो शैम्पू को बंद करना पढ़ेगा हमारे बालों में से नेचुरल ओयल रिलीस होता है बालों की जड़ों से उस नेचुरल ओईल को ये शेम्पू की जो केमिकल वाली चीज है ये धो डालती है जब वो नेचुरल केमिकल नेचुरल ओईल धुल जाएगा तो बाल तो जड़ेंगी उनका पोशक तपी तो समापत हो गया तो नेचुरल ओईल को आप धोए नहीं साबुन आधी बालों में नहीं लगाना चाहिए अब बालों में क्या लगाना चाहिए हेल्दी रहने के लिए बालों में आप दही को फैट करके उसमें काली मिर्ची डालें और उसको फैटें फैट करके दही को अपने बालों में लगाएं जिन लोगों ने डाड़ी रखी भी बड़ी बड़ी तो तो बालों के लिए दही का प्योग करें अफते में आप दो दिन तीन दिन हर दिन दूसरे एक दिन छोड़ करके आप लगाएं बाल चिकने के चिकने न्यूटिशनल वैल्यू इसमें प्रपर आ जाएगी अच्छी अपने आप ही आपको शायनिंग वाले दिखेंगे काले के काले दिखेंगे जड़ें की जड़ें मजबूत हो जाएंगी और मोटे हो जाएंगी बाल मोटे करने का दो मुँओं बालों को समाप्त करने का एक सु करते हीं बहुत सारे बाल आ रहें ऐसा नहीं होगा पर मोटे हो जाएंगे जड़ें मजबूत हो जाएंगी जैटून के तहल की मालेश अपने बालों में सब्सक्राइब करने के बाद क्या लगाएं तो यह भी बताना पड़ेगा तो शैंपू बंद करने के बाद वही शैंपू का काम और साबून का काम दोनों करता है प्रती दिन कर सकते हैं इतना पीस के रखो साल बर काम आ जाएगा साल पर आपको दूसरा पीस नहीं पड़ेगा अच्छा खासा पीसना है बिल्कूल फाइन पाउडर उड़ने वाला नहीं तो यह दोने के साथ आखों में बालों के लिए शैंपू का काम बता दिया और तेल का भी काम बता दिया फिर भी आप तेल चाहें तो ब्रिंग राज महा ब्रिंग राज तेल बाजार में मिलता है असली बिना मिलावट वाला अब ऑथेंटिक तेल खरीद कर लाए नहीं तो पतंजली में भी एक हरवल एक्सपर्ट एडवांस केशकांती तेल मिलता है आप उसको ले आईए वो भी बहुत अच्छा तेल है उसमें भी जड़ी बूटियों का मिश्ण है जड़ने की समस्याओं को बिल्कुल रोगेता ततकाल एक दो दिन में यह हमारे आजमाय हुए कही सारे लोगों पर प्रिय और उसको पकाते जहें पकाते जहें पकाते जहें और मेहंदी एक बेर होता है ना बेर आप खाते हैं शबरी के बेर बेर के पत्ते भी डाल लेंगे इन दोनों को ब्रिंगराज को बेर के पत्तों को इन दोनों को आप डाले अगर आप कर सकते हो तो अमर बेल की विस्ता कर नहीं तो बेर के पत्ते और जिसको ब्रिंग राज कहते हैं बाजार में मिल जाएगा थोड़ा थोड़ा दोनों को ले करके पहली बार में आपको आइडिया हो जाएगा कि कि कम हो जाएगा तो जब 75 परशेंट रह जाए तब इसको उतारे ठंडा करके काच की बॉटल में बढ़ें और उसके बाद इसको प्रती दिन लगा यह आपका आयरवेदिक ऑईल घर में तो यार हो जाए ज़्यादा जड़ी पूटिया है जो आप जो मैंने पहले बताया था उ आपको मैंने तीन रात्री को लगाना चाहिए बालों के लिए सबसे उत्तम एक और चीज यहां पर याद रखने की जरूत है हमें अपने नाभी में प्रती दिन रात्री जब आपकाने चाहिए पांच से दस बूंदें देशी गाय का घी भैस का घी नहीं गाय का घी देशी गाय का घी है यह हमें करना ही चाहिए इससे बालों पर बहुत विशेश प्रभाव पड़ता है जिनके बाल कम उम्र में सफेद हुए उनको प्रती दिन चालीस दिनों तक नाभी में देशी गाय का घी डाले आपको पता लग जाएगा बाल सफेद से काले हो जाएंगा दस 25 साल की उमर में जूंके सफेद हैं 5 साल से लेकर 25 साल तक लोगों के लिए बाकी तो देशी की प्रती दिन उसमें डाला करो अपने नाभी का खेतर जो है उसमें मालीश भी खिया कर रास पास में और नाभी में डाला भी करो 5 से 10 ने तक रात को सोने से ठीक पहर यह अपको पालू का सारा सिस्टम बता दिया अब चलते चेहरे पर राग दब्बे मुहा से जितने भी है इस सब थोड़े से दिनों में पांच साथ दिनों में ठीक हो जाएंगे आप मिट्टी को अपना साथी बनाईए पहले तो यह केमिकल को चेहरे पर जो लगाते हैं इसको हटाना प पड़चन कमेंगे और उसके बाद उसको भीगो दीची बिगोने के बाद उसको लकडी से थोड़ा करके बिगो करके और उसके बाद इसको सुबह सुबह लगाए शाम को लगा तो दोपैर में कभी भी लगाए 20-25 मिनिट तक बोलना नहीं है चेहरे पर लगाओ देखो ती अगर आपके पहले से बहुत सारे निशान है चेहरे पर तो इस मिट्टी में आपको नीम के पत्तों को भी पूट करके डाल देना चाहिए आपके निशान भी चेहरे पर जो बने हुए वेधी समाप को जाए है अनार के छिलके अगर आपके पास हैं सूखे हुए और उनको इस नार ज़्यादा प्रभाव शाली हुजाए मिफिटी एक तो मनें चेहरे के सिर के बाद चैहरे की बाद सिर के दर्द के लिए बड़ा परेशान होते रहते गों नासी का में आपको नाक में थे नाक में आपको प्रतीजिन ऐसे और फांसे साथ बूढदें में फिर कि दोनों सिर जो है उत्पा दौर क्या है नासिका के दोनों जे इसलिए ना उसमें डालें इसमाइ ताल्य फिर इसको करना मैं आपको बैठ के बता लेट करके करना है ऐसा रोज करें एक दो दिन में समस्या हल होने लगेगी सिर्दर्द की जो समस्या है याद ना होने की समस्या में आराम मिलेगा यह बात पकती है एक और समस्या माइग्रेन पेन वाली इससे हल हो जाएगी पर्मानेंट हो जाएगी सिर्दर्द के लिए आपको इस प्रकार से यह करना चाहिए ऐसे ऐसे यह वाला पॉइंट ना सिर्द का सबसे ऊपर का पॉइंट इसको आपको यह ऐसे दबाना चाहिए लाइव अमारी जो दर्शक हैं वे भी प्रश्न कर सकते हैं मैं देखता हूं किसका प्रश्ण आया है कि मूल निवासी कांती परिवार आपकी कोई प्राब्लम हो तो बताईए जी तो कुछ दर्शकों के जिनके भी लाइव आएंगे हम कोशिश करेंगे उनके प्रश्नों को लेने का इस प्रकार से अपने अंगूठों के जो सबसे ऊपर का इसको आपको यह दबाना है कि सिर का तुरंत ठीक होता है तुरंत दो मिनिट में यह वाला पाक सबसे उपर नहीं दोनों को आपस में दबाना है कि ऐसे दबाओ अभी सिर में दर्द और अभी ठीक हो जाएगा ठीक है सिर्फ दर्द के लिए माइग्रेन पेन के लिए माइग्रेन पेन वाले भी ध्यान से सुनिए माइग्रेन पेन की समस्या बहुत जादा दों को रहती हैं सुन्ते तो हैं करते नहीं हैं चोटा सा सरल उपाय बता रहूं बाईग्रेन पेन वालों की लिए सरसों का घानी का तेल ले लें, शुद्ध घानी का तेल, ऐसे कटोरी में या किसी में ले लेंगे, और ऐसे सूंगें, बिल्कुल पास मिला है, दो मिनट, तीन मिनट रोज सूंगें, बिल्कुल सूंगें, बिल्कुल सूंगें, ऐसे होता है न, एक गोली सुबह, एक गोली श करके देखो बड़े से बड़ा कितना ही पुराना माईग्रेन पेन हो आपका माईग्रेन ठीक हो जाए और एक यह वाला कर लो प्राणायाम की दृष्टी से सिर के दर्दवालों के लिए सब के लिए अनुलोम विलोम सबसे उत्तम अभ्यास अभी तक जो देखा गया है वो आ गूठे के ऊपर के पार्ट को थोड़ा हलका सा प्रेस करेंगे और यह वाली प्रणाव मुद्रा लगा देंगे दूसरे हाथ से ऐसे इसको प्रणाव मुद्रा करेंगे राइट नौस्ट्रेल हम क्लोस कर देंगे नासिका का दायां चिद्रम बंद कर देंगे अब बाएं चट्र से पहले श्वांस को बहर छोड़ेंगे फो फूल को अब भरेंगे जहरेंगे गहरा बहुत गहरा करेंगे कि only my six जबरा उसा बंद कर देंगे दो औंगलियों की विसायता से दूस्री और से बाहर छोड़नेंगे कि जिससे छोड़ा इसी से बने इससे बंद करके दूसरे से बाहर इसको निरंतर बढ़ाया रखना यह एक चक्र हुआ वीज पचीस तीस आराम से बिना गिंती के करो चक्र लेकिन दस मीनेट पंद्रा मिन्त लगात्तार करें चेंड सिस्टम से करें कैसे करना देखों एक से बहर दूसरे से बहर जल्दी नहीं परता इध्यान रखना स्लोली स्लोली करना आखे बंद करके करना माइक्रो अब्जर्वेशन के साथ करना आनंद आएगा सारा शरीर अंदर से मजबूत हो जाएगा अनुलोम विलोम केवल सिर दर्द की समस्या को हल नहीं करता ये पचासों हजारों समस्या को हल कर सकता है कैंसर वालों के लिए भी बहुत बड़ा उपलब्दी करवा देगा अच्छे स्वास्ते की उपलब्दी उसको भी हो जाएगी और सामाने सा सिर दर्द भी है उसको भी अच्छा फायदा होगा लेकिन करना रोज प्रात है काल की वायू में करो सुबह आठ से पहले बहुत आनंद आएगा एक दो दिन में शक्ती अनुभा होने लगेगी करो आएगा पह आएगा पह दिन में रोी करो झाल झाल लेफ्ट से शुरू किया था लेफ्ट से बाहर निकाल के खतम करती है यह हमारा अनुनोमिलम यह आपको दो-चार मिनट करके बता है कि इस तरह से हमें लगातार अभ्यास करना है अभी तो केवल संकेत के रूप में थोड़ा सा करवाया आपको 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट करेंगे तो आपको 2-4-5 दिन में लगेगा कि अच्छा स्वास्त हो रहा है विस्सिर के दर्द के लिए आमने बात करें बात करें थाइरट की प्रब्लम के लिए थाइरट की जिनको भी समस्या है उनको ब्रम्म मुद्रा का प्रतीदिन 50-50 बार प्रियोग करना है कैसे करना है, अभ्यास करना है Şवास्त, देखो जिनको सर्वाइकल की भी प्रब्लम है उनको आगे नहीं जुका नहीं करदें ध्यान रखना ब्रम्म मुद्रा कैसे होगी ब्रह्मा जी के नाम से प्रसिद्ध है चतुर मुखी ब्रह्मा के नाम से श्वास पूरा भरें धीरे-धीरे करदन को पीछे ले जाएं पीछे ले जाकर पीछे ऐसे लटका देंगे थुड़े रुकें कंट पर यहां पर मन को टिका के रखें और विचार करें कि मेरा कंट मेरा thyroid gland बिलकुल balance स्वास्त निरोगी हो रही है इसमें शक्ती आ रही है श्वास बाहर चुड़ते हुए दीरे-दीरे-दीरे-दीरे वहाँ पास और दीरे-दीरे-दीरे नीचे ठोड़ी को भी अंदर की तरफ लगाना ऐसे कि एक बार किया है ऐसे आपको पांच से दस बार पहले दिन करना इससे डबल चिन की प्रब्लम भी समाप्त हो जाएगी कंट के नीचे ऐसे डबल चिन आ गई है ना ऐसे यहां से थोड़ी से नीचे आ गई जो यह हो गया एक ब्यासन यह एक पीछे ले गए थोड़ी देर रोका पांच से दस सकेंड और वापस लाए और पिर नीचे ले ऊपर और नीचे यह फास्ट प्रैक्टिस हो दें ठीक है वापस ले आए ऐसे आपको पांच से दस बार थाइरड वालों को करना ज्यादा दिमाग मतलगा बहुत सारी चीज़ें कर पाऊगे थोड़ा थोड़ा करो बीमारी सौल हो सकती है आपने संकल्प ले लिया कि मुझे ठीक करने तो नीचेर के करीब आके आप अच्छा कर सकती हो असंभव कि हो सकता दवाई भीच हूट सकती है कि करना चाहें सांस बाहर दूसरा फैक्ट यस देखते हैं संस बाहर करते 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 राइफ साइड में ले जाए थोड़ी दे रोखने कम्त पर मन को टिकाए और संकल्प करें आके बंद र IRA तरम कि मैं पून स्वस्त हो रहा हूँ, कंट के सभी रोग मेरे दूर हो रहे हैं। ठोड़ी देर रुखने के बाद सांस भरते, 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 भरते भरते वापस आज़े। देहरे रखना पड़ता ना देहरे पूर्व करना आवे श्वास पूरा बाहर फिर आखे बान कुछ भी नहीं सोचना बाहर का कुछ नहीं सोचना क्योंकि जैसा सोचेगा वेक्तिवे समन हो जाए ला इसलिए सोच के ये रखो कि मेरे समस्त रोग सारे डिसॉडर्स दूर होते चले जा रहे हैं मैं पूर्ण स्वास्त निरोगी बल्वान और पवित्र होता चला जा रहा हूं ऐसा विचा दो देखो एक एक क्रिया कैसे चमतकार की तरह काम करेगी बात पक्की है चमतकार होता नहीं है लेकिन आप मैनत करोगे तो घटित हो जाएगा अपने ही शरीद मे पुरिशार्थ करोगे सही दिशा में मैनत करोगे तो यह हो गए दूसरा अब्यास ना दाय और बाय तीसरा अब्यास करें श्वास भरते वे पीछे जिनके सर्वाइकल की प्रॉबलम है न वह आगे नहीं आना वह से तीन दिशाओं में चलाना दाय बाय और पीछे ठीक है और जिनके सर्वाइकल स्पॉंडॉलाइटिस की समस्या नहीं है गरदन में नहीं दर्द है तो फिर चारों तरफ ऐसे चलाएं श्वास भरते वे लोकवाइस श्वास बाहर चोड़ते वे पूरा आगे की तरफ लाएं ऐसे पांच से दस बार क्लॉकवाइस चलाएंगे और पांच से दस बार हम अंटी क्लॉकवाइस भी ऐसे चला लेंगे यह जब भी श्वास भर रहें तब पीछे जा रहें जब श्वास बाहर चोड़ने तब आगे आ रहें ज़्यादा से ज़्यादा टच करने की कोशिश करो गरदन से चारों तरफ के भागओं को ज़्यादा स हर समय चक्कर आते रहते तो इस अभ्यास को नहीं करना चाहिए सिर में दर्द साइड वाल उपर वाला पॉइंट बताएं और दाएं भाएं वाला तो थाइरोड वालों के लिए मैंने एक बात बताई कि ब्रह्मो मुद्रा का निये में तुरूप से अभ्यास करें सुबह दो अभ्यास के लिए सबसे अच्छे लाबकारी अभ्यास ब्रह्मो मुद्रा के हमने आपको बताएं थाइरोड वाले एक अभ्यास और करें खान पान में भी ध्यान रखना है उनको दही नहीं खाना खीरा नहीं खाना खटी और ठंडी चीजें नहीं खानी चाहिए कभी कभी अलग बात है बाकी इसके रोज के अभ्यास आए देनके अभ्यास में ना रखें नीभू हो उंली हो दही हो छास हो इन सब चीजों से परहीच करना है ठाइरेट में ठाइरेट को बिल्कुल ठीक करना है तो च्छे मेने परेज कर लो अच्छी हो जाए कि फिर खाले ना कौन मना करता है ऐसे थाइरड के लिए अमारा एक्क्यूपेशर का पॉइंट अमारे हाथ में होता है देखो यहां पर पूरी एक लाइन बनी विए पूरा इसके अंदर का पार्ट है अंगुटे के ठीक नीचे ज यद्वाचा वदती यद्वाचा वदती तद कर्मना करोती यद कर्मना करोती तद अभी संपज्यते जैसा मन में व्यक्ति ध्यान करता है वैसा वानी से बोलता है जैसा कर्म करता है वैसा हो जाता है ऐसे दूसरे हाथ में भी पांच मिनिट कर लो अभी तो मैंने एकाद मि तो भी हम online, offline, offline नहीं, online कक्षाइं चलाते हैं, आप देश के किसी भी हिस्से में हो, अपने घर से ही Google Meet से हमसे जुड़ सकते हो, हमारा mobile number 9828650092, 9828650092 है, इस पर आप अपनी समस्या, अपना नाम लिख करके आप message करेंगे, आपको Google Meet की कक्षा में जोड़ देंगे, आप सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, देख के हम बताते भी हैं, और पूरा एक घंटा आपको अपने साथ योग कराएंगे, जिस भी रोक की दृष्टी से आप कर रहे हैं, उसमें जितने भी उपयोगी क्रिया होंगे, आपको साथ में कराएंगे, गलत कर रहे होंगे, तो टोकेंगे, रोकेंगे, वो उस कक्षा में आप जोइन कर सकते हैं, वो एक अच्छी online बढ़िया सुविदा है, अच्छी सर् करते हैं, और बहुत अच्छा बढ़िया जीवन जी रहें, बड़ी उमर वाले हों, चाहिए छोटी उमर वाले हों, सभी प्रकार के, सभी वर्गों के लोग हमारे साथ जुने हैं, तो उन सब को हम योगा भ्यास कराकर अच्छा स्वास्त करवाते हैं, क्योंकि हमारी उस कक करवाते हैं उसके अलावा योगासन करवाते हैं प्राणायाम करवाते हैं यज्जिय थेरेपी हवन के द्वारा कैसे हमारे रोगों का उपचार हो सकता है वो भी करवाते हैं प्रैक्टिकली करवाते हैं ऐसे नहीं कि इसके बारे में बता देते हैं और एक प्राक्रतिक चीकि बढ़िया स्वास्ते कर सकते हैं शटकर्म भी करवाते हैं शरीर के सारे टॉक्सिंस कैसे निकल जाएं जिनको नशे करने की आदत हैं उनके दृष्टी से भी हम योगाभ्यास इसमें करवाते हैं और जिनको कोई गंभी रोग है असाध्य रोग हैं बड़े रोग कैंसर आदी तमाम तरह की समस्याओं के लिए हमारी आरोग्या की कक्षा सब के लिए उप्योगी सिद्ध हो रही है पिछले कई सालों से आपके लिए भी होगी क्योंकि ये स्वामी नियूस के करेक्टर में तो हम लिमिटेड चीजें बता पाएंगे और दूसरा बता तो बहुत सारा द आप इसको सुन करके और आपको उत्तम लगे हमारे सत्र में कैसे हम एक एक चीज को धीरे धीरे आराम से आपकी आयू को देखते हुए करवाते तो आप उसका लाग उठा सकते हैं यह हमारा थाई रोड की गले की बात रही कले के लिए भी हमने कुछ चीजें बताई अस्तम अस्तमा में भी अनुलोम विलोम आपके लिए बड़ा अच्छा उप्युक्त काम करेगा अस्तमा के जितने रोगी हैं उनको शहद और अद्रक का रस इन दोनों को बराबर मात्रा में डाल करके मिक्स करके पीना चाहिए अस्तमा की रोगियों के लिए बड़ा उत्तम अच् करवाते हैं जिसमें कैंसर वालों के लिए करकटेश्टी जिनको वात रोग हैं उनको वातेश्टी जिनको मतलब वायू के यहां दर्दों के रोग हैं उनको वातेश्टी ऐसे जिनको डाइबटी से उनको मधुष्टी और जिनको हाट की डिजीज है उनको इरदेश्टी ऐ से कई सारे हवन सामगरियों से हम उनको यज्य करवाते हैं और वे लोग जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं यज्य ठरेपी तोड़ा यज्य करके तोड़ी सी दूर पर रखवा देते हैं उसकी जो गंद आती है वो मेडिकेटेट एयर होती है उसमें प्राणायाम और आसन करवा देते हैं तो डाइबिटीस वालों के लिए एक दो आसन आपको बता देते हैं तो एक यह पुश्पू होता है आपको दिखाता हूं इसका नाम है सदा बहार या सदा सुहागर यह गुलाबी कलर का फूल है इसके पत्ते और इसका फूल में दोनों को आपको एक एक तोड़ के दिखा रहा हूं ध्यान से देखिए यह आपके आसपास सब जगे मिल जाता है इसको सदा बहार कहते हैं इसको आप धो लीजिए और इसको पांच फूल लेंगे डाइबिटीस किसी को भी है और जिनको नहीं भ इसको पांच फूल लेने पांच पत्ते लेने और ऐसे खा जाना है खाली पेट सुबह सुए इसको खालो डाइबिटीस वाले इतने बढ़िया हो जाएंगे कि उनकी डाइबिटीस की दवाई भी जूट जाएगी अगर नियमित रूप से योग किया प्रकृती से जुड़ पूरा लिक्विड मों में हो गया और अंदर लिया फिर बाद में और कच आशनों का अभ्यास किया जैसे एक अच्छा आशन अबहुत ऑसनprocess के लिए अभी एक वता है वह भी डाइबिटीस के लिए अच्छा हूप योगी है एक आसन है जिसका नाम है वक्क्रासन या सूर्य नमस्कार रोज किया एक पैर को ऐसे मोड लिया दाये वाले को बाया हाथ ऐसे उपर उठा श्वास पूरा बाहर और जो दाया पैर है ना इसके ठीक विप्रीत वाला आपको हाथ लाना है ऐसे आपको लेना है और पूरा ऐसे कौनी से इस गुटने को बीच्छे की ले जाएं और श्वास पूरा बाहर करके पीच्छे की तरफ चल जाएं पीच्छे मोडे पेट पर मन को टिकाएं और जदी आप श्वास नहीं रोक सकते तो श्वास सामान ने रखो और पीच्छे घूमने के बाद वहीं रुके रहो और मुस्कराहट रखो आँखे बंद रखुश रहा करो इडशा द्वेश मत रखा करो दुनिया धारी से सारी दुनिया को आप बदल थोड़ी सकते हो कोई आप अपने आपको बदल लो बहुत है हम सुद्रेंगे जग सुद्रेगा तनाव बहुत बड़ा कारण होता है डा नाओ को दूर रखो तो यह दाइबिटीज भी आपकी सामन्य हो सकती है कोई बड़ा काम नहीं लेकिन उसके लिए लाइफ स्टाइल चेंज करने पड़ते हैं लाइफ को मोडिफाई करना पड़ता है लाइफ में कुछ एड कुछ करना पड़ता है कुछ लैस भी करना पड देखो कितना सुन्दर जीवन हो जाएगा बहुत स्वस्त हो जाएगा सुगंधित हो जाएगा दूसरी तरफ से भी इसको करेंगे वक्रासन प्रसन्य रहो आखें बंद कर सको दो बंद रखो कि यह मारीच यह वक्रासन वापस आएं फिर विश्राम अर्थाथ शरीर धीला जो है दो आसन याद रख लो डाइबिटीस में बस बहुत दो आसन याद रख लो इसको धंक से पांच-पांच मिनट जम जम के करो एक-एक मिनट कर लिया ऐसे दो तीन बार और कर लो तीन-च चाहिए द्यान रहों कि मंडूक आसन के लिए वज्रासन में बैठके कि कहां पर आपको पैर लगाने में थोड़ा सा क्या दीरे-दीरे कर रहा हूं क्योंकि यह माईक है ना इसकी वायर कहीं अटक न जाए इसलिए द्यान से देखेंगे एक बार हाना द्यान से देखें देखो कुछ लोगों की क्या संदेश भी आ रहे हैं कि इसको मैं साइलेंट कर देता हूं नहीं तो फिर आपके पास आवाज आएगी देखो पेट पर नाभी के दोनों और थोड़ा सा उपर की तरफ आपको क्या करना है अपनी मुठ्यों को ऐसे रखना है कि आपकी मुठ्यों के अंदर आपके अंगूठे फिट हो जाए ध्यान से देखें कि ऐसे कि सांस पूरा बाहर निकालें बाहर ही रोकें पेट को अंदर पिछका देंगे शिपका हैं अंदर और पिर मुठ्या इसके अंदर फिट करके आगे की तरफ चुकी थोड़ी देर रुकें मन में विचार करें आखे बंद रखो यदि आप सांस बाहर रूख के रख सकते हो तो अच्छी बात नहीं रख सकते तो आप शामान्य श्वासे कर लो लेकिन पेट को मुठ्यों से दबाते रहो लिवर अच्छा होगा पेन क्रियाद अच्छी होगी और स्प्लेन अच्छा होगा आते अच्छी होगी तो डायबिटीस क्यों रहेगी आपको नहीं रहेगी सांस बढ़ते वापे साथ आए ऐसे अगनी सार भी आप कर सकते हैं ऐसे सांस बाहर निकाल के बाहर रोकें रोके रखें और पेट को अंदर बाहर चला है ऐसे ऐसे रोज किया करो ऐसे देखो साइड से भी देख लेते हैं इसको साइड से देखो आपको साइड से के पोस्चर पता लग जाए कि कैसे पोस्चर बनता है कई बार के माता लगा लेते तो लोग ऐसे कोशिश करो बिना सिर को जमीन पर लगाए पीछे नितंबों को एडियों से लगा के रखेंगे एडियों को नितंबों से यह अपने को थोड़ा सा ज्यार लगना है अब किसी के नहीं लग रहे तो क्या करो लेकिन आसन तो करना कमरदर्द वाले आगे जुकने वाले आसन ना करें जिनमें यह भी आसन है इसको नहीं करना कमरदर्द वाल कि थोड़ा मुट्टियों को और दबाओ अंदर तो कि डाइबटीस ठीक हो रहा है शुगर लेवल प्रापर हो रहा है ऐसी भावना मना के रखा करो कि श्वास भरते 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 वापस आज जैंग विश्राम यह आपको मैंने बिल्कुल इतना ओपन बता दिया कि दोनों तरफ से हो गया और पूरा पर आपको हाथ रखके दिखा भी दिया तो ये मंडू का आशन का अभ्यास था ठीक है तो ये मंडू का अभ्यास को नहीं करना जिनके कमर में दर्द रहता है और जिनके पेट की कोई सर्जरी आदी हुई है वे मास्टिक धर्म में और जो प्रेगनेंट है वे और उसके अलावा पिरियेट्स के दाइं मास्टिक धर्म के यह सब ध्यान रखने की बाते हैं और जो गुटनों के दर्द वाले हैं वो तो ऐसे वजरासन में ना बैठें वे भी ना करें इसको वो लोग को एक दूसरा आसन कर सकते हैं वो कैसा कर सकते हैं उसके लिए एक आसन है वो है योग मु अच्छा कर सकते हैं ऐसे लगा लो यह एडिया अंदर चली जाएंगी योग मुद्रा से अच्छा क्रिया हैं आपको अपने अपने अनुकूल कुछ क्रियाओं को ले करके नियमित रूप से जब अभ्यास करेंगे तो अच्छी हो जाएंगे डाइबिटीस के लिए बताया अस्थमा के लिए डाइबिटीस के लिए क्या खाना क्या पीना इसके अलावा कमड़ दर्ध की बात करतेहां कमड़द के लिए बहुत सरे लोगों क LA कि समस्या को लिस्ट्रॉल की ट्राईग्लिस्रियर और बात कर पहले तो प्रती दिन इन पिंडलियों को आप रोज दबाया करो पिंडलिया काफ मसल्स काफ मसल्स की रोज हमें क्या करने चाहिए मसाज करने चाहिए मसाज काफ मसल्स की डेली करेंगे तो पेट में वायू नहीं बनेगी कभी भी ध्यान रखना पेट में वायू बनेगी तो तो आपको क्या करना है थोड़ा सा इनको डेली करना है आपको गोबी आलू छोले राजमा और यह बाहर की जितने फास्पूर्ड इन सब चीज़ां से थोड़ा सा बचें कभी-कभी तो खाने में आता ही सब कहीं आ जाता है लेकिन थोड़ा इनको बचाएं बचने का प्रयास करें तो आपके वायू की समस्या खतम हो जाएगी फिर दीरे-दीरे करके आप कभी-कभी खाएंगे तो दिक्कत नहीं आएगी योगा ब्यास रोज करना है व्यायाम करें आसन करें थोड़ा-थोड़ा मतलब अपने को देखो सीड़ी-सीड़ी बात है स्वस्त रहना है तो ग्यायाम जिस शरीर में नहीं होगा उसका वोजन नहीं पचेगा वह व्यक्ति बीमार रहेगा पकी बात है तै बात मानके चलना ठीक है ऐसे तीन से पांच मिनट की मसाज़ करें एक-दो मिनट्य तो मैंने करके ही बतादी ऐसे ही दूसरी तरफ भी ऐसे ही करना है ठीक है मैं दिखा ऐसे लिए रहा हूँ कि कई बार गलत-गलत करते हैं अड़ी पर कोई कर रहा था मैंने देखा मैंने का भाई इससे ज़्यादा क्लियर क्या दिखा हूँ ठीक है कुछ चीजें ऐसे ध्यान रखनी होती है अपने को ठीक है यह रोज करने की चीजें यह एक्यूपेशर आपको मैंने सबसे पहला जो जीवनी शक्ति वर्दक बताया वह भी रोज करना यह वाला भी करना को ओब हैंति होझी हां अभी हम बात करने थे कमर के दर्थ की ईक frankly या यो जूत तो वाइए रहा है और कि गुटनों के जर्थ की इस्वेमर दरशिए कमर के मुख्यमर यह समस्या के लिए उनको ciao कर रहे हैं तो कुटने जू हैंको कसना हैं टाइट करना ऐसे दण्दासन लगाओ सी बैठो कुट्नों को क्या करना कसना ए टाइट करना ऐसे सांस भरें अरुब कर्ना यह नीचे की तरफ दब जायंगे अपने आप दिला छोड़ देना आपको बड़ा अच्छा सपोर्ट चाहिए तो मन में काउंटिंग करो देखो सास भरो गुटनों को खीचो और मन में गिनती गिनो एक दो तीन च्याव पांच छे साथ आठ नो दस दिला छोड़ें ऐसे दस बीस पच्छीस भार प्रति दिन करें पांच से दस मिनट आपको विप्रीत चाल भी चलना चाहिए विप्रीत चाल कैसे यानि उल्टा विप्रीत चक्रमण दोनों आतों को या तो उपर रखें या कमर पर रखें ऐसे उल्टे कदम थोड़ा जल्दी जल्दी चलें अभी तो यह मंच है इसलिए में जल्दी जल्दी नहीं चल रहा तो कोशिश करें आप ऐसे पूरा पूरा पीछे रखें पैर को सीधा करें गुटने को और पूरे लंबे लंबे कदम एक बड़ा फ्लोर यानि खूब अच्छे मैदान में चलें अपने बराम एक को और अच्छा ब्यास हैं जानूं शक्ति विकासक कहते हैं जिसमें यह पीछे जाएगा एक एडी और सामने भी एसे किक लगेगी ऐसे एक दो एक दो सांस बर के पिछे सांस बाहर एक दो सास बर के पिछे सास बाहर आगे ऐसे आपको 10, 15, 20 बार करना एक पैर से 10, 15, 20 बार करना दूसरे पैर से ये आपको गुटनों के दर्द के लिए तीन चीजें बता दे बैठे बैठे और विपरी चाल उल्टे चलना और एक जानूँ शक्ति विकासक पीछे केक आगे केक हम बात कर रहे थे कमर के दर्द के लिए कमर के दर्द के लिए एक एक्क्यूप्रेशर बता रहे हैं आसन तो हम आए दिन बहुत करेक्रम हम बताते रहते हैं एक्यूप्रेशर का अभ्यास बता रहे हैं आपको एक्यूप्रेशर हमें अपने हाथ पर ऐसी जगह करना है जहां पर लंबार सेक्रम आधी के यानि कमर के पॉइंट होते हैं देखो ध्यान से यह वाला साइड इसको आपको यह ग्रिप करके अंगुलियों से पकड़ना है यहां से आपको दबाना है यह आपका कमर को ठीक रखने का पॉइंट है इसको अच्छे डंग से दबाएं आप नहीं दबा पारें डंग से तो यह ऐसे रगन अभी तो आप हाथ से देखें यहाथ से यहां दुखेगा अगर आपके कमर में दर्द है तो यहां आपको दुखेगा अच्छा प्रेस करें आखें बंद करके एक दो मिनिट सेहन करें देखो अभी का अभी कमर का दर्द सही हो जाएग अभी का अभी इसको सुबह शाम दो एक और पॉइंट है कमर दर्द के लिए भी इन दोनों के ठीक बीच में यहां से ऐसे अंगूठे से यूँ दबाओ इसे प्रेस कर जितना पीछे ले जा सको बहुत अच्छा ऐसे राइट से भी दूसरे आथ से भी दोनों आतों में यह कमर दर्द का रिफ्लेक्स पॉइंट है इसको दबाएंगे आपको फायदा होगा अभी होगा तुरंत होगा इंजेक्शन की तरह काम करने वाले पॉइंट तो आज हमने कमर दर्द तक गुटनों के बारे में सिर्थ के बालों के लेकर सिर्थ से लेकर हाट अस्तमा से लेकर और भी कई सारी डिसकस की समस्यां तो बहुत सारी है बहुत सारे प्रेशने दर्शकों के लेकिन हमने प्रयास किया आज विशेश सत्र रवीवार है वैसे अब ये YouTube पर सोंबार को यानि कल चलेगा प्रयास करें आप सब लोग योग करें करें योग रहें निरोग और आगे फिर आपकी समस्याओं आपके सवालों को लेकर के इनके समाधानों को लेकर के आएंगे आज इतना ही रखते हैं जै हिंद जै भारत झाल झाल झाल